जिर्पत हापोड के थाना गड़ मुक्ति इश्वर क्षेत्र के अंतरगत रविदास चौग पर महला सेंगे वाला महले में कुछ दबंग लोगों ने कचहरी पर कए एक शिवा नाम की व्यक्ति पर चार लोगों ने चाकू छोरी से जानलेवा हमला किया जिनके नाम सोनो मोनो विशाल प्रिंस ने धारधार हत्यार से किया जानलेवा हमला घायल शिवा को परिजनों द्वारा मेरट मेडिकल ले जाये गया जहां डॉक्टरों ने उपचार किया पुरी घटना सिविल कोड से तारिक लगा कर घर वापस लोट रहे शिवा को चाकू छोरी से हमला किया ग कामले को लगभग 45 दिन बेद जाने के बाद भी नहीं होई कोई कारवाई मुझरिम खूम रहे हैं पुलिस की गिरफ्ट से दूर पेडित परिवार का कहना है अब भी खुले आम चाकू छोरी लेकर शिवा को मारने की फिराक में खूम रहे हैं मोनो सोनो मुझरिमों ने बा लगातार जारी है आप बने रहे टीटेन 24 न्यूस के साथ नमस्कार क्या नाम आपका कहां के रहने वाले ओप क्या हुआ है आपके साथ सर मेरे यासा हुआ तो मैं यहां से तारीख लगा गाना आया था। तारीख लगा का मैं यह सीधे घर पर आया तो चार लड़के आई मोरू लिसाल, सौनु, फिरांक, तो उन्होंने सर मीरे यहां पर मैं ख़डा है फीछे से बार कर दिया इनोना कि चार जगे चक्कु बार्दयाना मेरे अब चक्कु बारक कोनुंना जैसे में थोड़ा दाब भगा भीजी बड़े वाने ने मारता जा यह मुणो कहते हैं के तहा के रहने मिला आतराम बस तीक है आपको जाती दोसमारी कीश्रान के कोई कोई दोसरे नहीं नहीं थी सखा फि पंचा तो पुलिस ने क्या बोला पुलिस ने क्या बोला पुलिस ने क्या बोला है उसके बाद आपने कोई एसपी साब के पास वहाइट फोलेफाला था उन्हें बाहर से मुझे एक इस्पेटर साफ को फोन करा था उन्हें भाहर से भाहर दिया आपके दरोगा जो है उनका कहना में जो केस को बेख रहे हैं तो राजविक जी कुछ नहीं कर पार रहे हैं और और हमें मार रहे हो आमें निए गार रहे हो कि हम धरोंगर फुलिय। कि ने हमें अधमकी के देए हैं और अमके के ते हैं तुम दे कैसे लगा दूँगा किस तुम थे मा रहतै गा गाने धी लिए थे उन यंहें उनलम किन्वा रहा हुआ रहा है जो छे सइस hog जे लिए हुआ है नहीं पुलिस में। कर दिया कि लिए जार फिर फिर इस वात कुट आपने पुलिस जाने इस वात को